तो आइए प्यारे बच्चों, फाइनली मैं आपको सिखाता हूं कि कैसे एक बड़े सेंटेंस को, यानी कि एक हिंदी के बड़े वाक्य को इंग्लिश में हम ट्रांसलेट करते हैं। तो आइए बेटा सीखते हैं कि कैसे एंड फ्रेज और ऑफ फ्रेज एक जीरंड का और इन्फिनेटिव का फ्रेज होते हुए सेंटेंस में कैसे उसे हम बोलेंगे। ये समझ लीजिए कि जीरंड फ्रेज की ही तरह ही है, बस अंतर क्या है कि इसकी पहचान थोड़ी डिफरेंट है। मतलब कि इसकी पहचान क्या है, जीरंड फ्रेज में कि जीरंड की पहचान क्या थी, क्रिया में कर या करके लगा था, और इन्फिनेटिव की पहचान क्या था, क्रिया में ना लगा है या फिर के लिए लगा है। कोई दिक्कत? एक आपको नई बात पढ़ाने वाला हूं, जैसे जो हमने आपको एंड फ्रेज और ऑफ फ्रेज पढ़ाया था, आज मैं आपको सिखाऊंगा कि कैसे एक एंड फ्रेज और एक ऑफ फ्रेज जीरंड का या फिर इन्फिनेटिव का फ्रेज हो सकता है। तो आइए सिखाता हूं कि कैसे एक आपका ऑफ का फ्रेज यानी ऑफ फ्रेज जो आपको पढ़ाया था, ये कैसे जीरंड का फ्रेज और इन्फिनेटिव का फ्रेज बन जाता है। तो आइए प्यारे बच्चों, आज आपको एक नया क्लास देने वाला हूं। इसमें मैं आपको फाइनली सिखाऊंगा कि कैसे एक इन्फिनेटिव फ्रेज को हम बोलते हैं। तो यहाँ भी पिछली क्लास की तरह पहला हमारा काम होगा कि हम पहले इन्फिनेटिव फ्रेज को पहचानेंगे और उसके बाद उसको हम इंग्लिश में बोलेंगे, और उसके बाद मैं आपको सिखाऊंगा कि कैसे एक इन्फिनेटिव फ्रेज को एक सेंटेंस में हम फाइनली बोलते हैं। तो आइए देर न करते हुए इस लेक्चर को शुरू करते हैं बेटा, और फटाफट आप इस लेक्चर से जुड़ जाइए। और आइए बेटा आपको मैं फाइनली सिखाता हूं कि इन्फिनेटिव फ्रेज को हम कैसे इंग्लिश में पहचानते हैं और उसकी हिंदी पहचान क्या होती है, उसे कैसे बोलते हैं। कोई दिक्कत? तो आइए प्यारे बच्चों सीखते हैं हम इन्फिनेटिव फ्रेज। तो यहाँ आपका बेटा है इन्फिनेटिव फ्रेज। अगर आपने बेटा जीरंड फ्रेज पढ़ रखा है तो उसी की तरह हमारा है बेटा इन्फिनेटिव फ्रेज। क्या है हमारा बेटा? इन्फिनेटिव फ्रेज। और इस क्लास में हम आपको केवल एक सेंटेंस का एग्जाम्पल दूंगा, क्योंकि पिछली क्लासों में मैंने कई एग्जाम्पल दे रखे हैं ऑलरेडी। इसमें केवल मैं एक दूंगा। क्यों दूंगा बेटा? क्योंकि इस क्लास में मैं चारों क्लास का रिवीजन करवाने वाला हूं। ठीक है, आइए बेटा तो वन बाय वन सीखते हैं। इन्फिनेटिव फ्रेज की पहचान क्या है बेटा? तो ये भी हमारे जीरंड फ्रेज की तरह ही है। इसकी पहचान क्या है? इसमें बेटा क्रिया में, इसमें बेटा क्रिया में ना लगा हो या फिर के लिए लगा हो। क्या लगा हो बेटा? के लिए। और इसी को एक झटके में सीख लेते हैं बेटा। फ्रेज का क्या मतलब क्या होता है बेटा? बेयर एंड क्लेड। क्या होता है बेटा? बेयर एंड क्लेड, जिसे हम बेटा english grammar में क्या कहते हैं? वर्ड एंड कॉम्प्लीमेंट। क्या बोलते हैं बेटा? वर्ड एंड कॉम्प्लीमेंट। और कॉम्प्लीमेंट को ही बेटा हम क्या बोलते हैं? प्रीपोजिशनल फ्रेज। क्या बोलते हैं बेटा? प्रीपोजिशनल, प्रीपोजिशनल फ्रेज। आपको मैंने बताया है बेटा कि सात बातों में प्रीपोजिशनल फ्रेज भी एक बात है। मैं वहां आपको सिखाऊंगा कि प्रीपोजिशनल फ्रेज क्या होता है, कोई दिक्कत तो वहां पे आपको मैं सिखाऊंगा, फाइनली प्रीपोजिशनल फ्रेज डिटेल में समझाऊंगा। अब आइए बेटा, तो इन्फिनिटिव फ्रेज की, इन्फिनिटिव की पहचान क्या बेटा, हिंदी में क्रिया में ना लगा हो या फिर के लिए लगा हो, जैसे आना या आने के लिए, जाना या जाने के लिए। मात्रा कोई हो सकती है बेटा, जाना, जानी, जाने, आना, आनी, आने, ठीक है, या फिर आने के लिए या फिर जाने के लिए, बोलना, बोलनी, बोलने, मात्रा कोई हो सकती है। अंग्रेजी में बेटा मात्राओं का अनुवाद नहीं होता है। फाइनली हम सीखते हैं बेटा, जैसे बोलना या बोलने के लिए, खाना खाने के लिए, जाना जाने के लिए, रहना रहने के लिए। तो इन्फिनेटिव की पहचान है बेटा कि किसी क्रिया में ना लगा हो या फिर के लिए लगा हो, तो वो हमारा बेटा इन्फिनेटिव होता है। इतना क्लियर है बेटा, यहाँ पे लिखा हुआ है। इसकी इंग्लिश पहचान क्या है बेटा, देखिए हिंदी में तो हम जान गए, अब इंग्लिश पहचान क्या है बेटा, तो इंग्लिश पहचान हम सीखते हैं। उससे पहले आपको बता दूं बेटा, अगर आपने इससे पिछला लेक्चर नहीं देखा है जीरंड फ्रेज का, तो वो लेक्चर आप देख लीजिए बेटा, नीचे डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक दे रखा है, आप उसे देखेंगे, उसमें आपको मिलेगा कि कैसे हमने जीरंड फ्रेज को बोलना सिखाया था बेटा। ये समझ लीजिए कि जीरंड फ्रेज की ही तरह ही है, बस अंतर क्या है कि इसकी पहचान थोड़ी डिफरेंट है। मतलब कि इसकी पहचान क्या है, जीरंड फ्रेज में कि जीरंड की पहचान क्या थी, क्रिया में कर या करके लगा था, और इन्फिनेटिव की पहचान क्या था, क्रिया में ना लगा है या फिर के लिए लगा है। कोई दिक्कत? अब आइए हिंदी में पहचान सीख गए हम, अब सीखते हैं इंग्लिश में पहचान। तो इंग्लिश में क्या होता है बेटा, टी ओ टू, क्या होता है बेटा, T O two plus verb की, वर्ब की रूट। देखिए बेटा, बार बार मैं बोल रहा हूं कि वर्ब की रूट। अब बहुत से बच्चों के मन में सवाल आएगा कि सर ये क्या है वर्ब की रूट, हमने तो कभी नहीं पढ़ रखा है। परेशान ना हो बेटा, आपके लिए जब मैं आपको बताऊंगा वर्ब पढ़ाने वाला हूं, लेक्चर हमारा आने वाला है, ठीक है, तो वहां पे आपको सिखाऊंगा कि वर्ब की जो क्लास है उस क्लास में जब डिटेल में वर्ब डिस्कस करूंगा तो वहां पे वर्ब की जो रूट है उसको मैं ऑलरेडी बता दूंगा आपको। कोई दिक्कत तो चिंता लेने की जरूरत नहीं है बेटा। यानी कि टू के बाद में वर्ब की रूट लगाएंगे। जैसे मान लीजिए एग्जाम्पल के तौर पे हमने दे रखा है बेटा, इधर देखिए, जैसे लिखा है जाना या फिर जाने के लिए, जाने के लिए, तो जाना यानी कि ये भी इन्फिनेटिव हो गया, जाने के लिए इसको भी इन्फिनेटिव कहेंगे बेटा। इसकी इंग्लिश क्या बनेगी बेटा, सिंपल सा इसकी इंग्लिश बनेगी, पहले टू लगा देंगे बेटा, हम क्या लिख देंगे टू, और फिर जाने की इंग्लिश होती है गो, तो हम लिख देंगे गो, टू गो, यानी कि जाना की इंग्लिश क्या हो गई बेटा, टू गो। अब मात्रा कोई हो सकती है जाना, जानी, जाने, या फिर जाने के लिए, मात्रा मैंने एक ही लगाई है, अंग्रेजी में मात्राओं का अनुवाद नहीं होता है। इतना क्लियर हो गया बेटा। तो फाइनली मैंने आपको सिखाया कि कैसे एक इन्फिनेटिव को हम पहचानते हैं हिंदी में और उसकी इंग्लिश पहचान क्या होती है। प्रैक्टिस करने पे सब कुछ आपको समझ में आ जाएगा। तो इतना आपको समझ में आ गया बेटा।
अब यहाँ कुछ मैं तो आइए सिखाता हूँ कि कैसे एक आपका ऑफ का फ्रेज यानी ऑफ फ्रेज जो आपको पढ़ाया था ये कैसे जीरंड का फ्रेज और इन्फिनेटिव का फ्रेज बन जाता है। आइए यहाँ मैं आपको सिखाता हूँ बेटा। तो देर न करते हुए आपको पहले ऊपर पढ़ लीजिए क्या लिखा आपका, ऑफ फ्रेज और एंड फ्रेज, कैसे जीरंड का फ्रेज और इन्फिनेटिव का फ्रेज होगा। ये इसका मतलब क्या है बेटा? इसका मतलब ये है कि ध्यान रहे जो सात बातें हैं, यानी कि जो मैंने सात बातें आपको बताई हैं, ये सात बातें आपस में रिलेशनशिप करती हैं बेटा। रिलेशनशिप का मतलब क्या होता है बेटा कि एंड का फ्रेज इन्फिनेटिव बन जाता है, इन्फिनेटिव का फ्रेज ऑफ बन जाता है, ठीक है, जीरंड का फ्रेज एंड बन जाता है। तो ये जब क्या, क्या नाम है, रिलेशन करती हैं। अब यहाँ आपको कई बातें मिलेंगी बेटा, ध्यान रखें, अभी आपको मैं समझाने वाला हूँ कैसे। तो ये दो सेंटेंस मैंने दो फ्रेज देखा है, ये सेंटेंस नहीं है बेटा, ये फ्रेज है। इसके बाद आपको एक सेंटेंस एग्जांपल में दूंगा जो कि थोड़ा बड़ा होगा, ठीक है, इससे मेरा कॉन्सेप्ट पूरा क्लियर कर दूंगा आपको। अब आइए तो समझते हैं यहाँ पे हम सबसे इंपॉर्टेंट चीज क्या है। इस फ्रेज को आप देखिए ध्यान से, तो आप देखेंगे मैं अगर इसमें कहूँ कि ऊपर वाला जो फ्रेज है ये जीरंड फ्रेज है या इन्फिनेटिव, तो बच्चे आसानी से पहचान जाएंगे। देखिए उसमें बैठ कर लगा है, टक्कर या करके लगा है, तो ये हमारा क्या होगा बेटा, जीरंड फ्रेज होगा। और यहाँ पे बैठने के लिए लगा हुआ है, तो अभी आपको बताया हूँ कि बैठने के लिए ये इन्फिनेटिव हो गया। यानी ऊपर का जो हमारा रखा है बेटा ये जीरंड का फ्रेज है और ये क्या है बेटा, इन्फिनेटिव का फ्रेज है। तो पहला काम क्या करते हैं बेटा, हम फ्रेज को पहचान जाते हैं और उसको अंडरलाइन करके लिख देते हैं। तो यहाँ पे लिखा होता है बैठ कर, ये हो गया जीरंड। अब आपको पता है बेटा कि जीरंड का फ्रेज या तो बेयर होगा या तो क्लेड होगा, कोई दिक्कत? तो यहाँ पे देखते हैं बेटा नदी के रास्ते पर, तो ध्यान दें बेटा ये वास्तव में नदी के रास्ते, ये था आपका ऑफ का फ्रेज। क्या था बेटा, ऑफ का फ्रेज, लेकिन पर लग गया है तो एक क्लेड बन गया। क्या बन गया, क्लेड। कोई दिक्कत? तो यहाँ पे हम चाह कर भी बेटा इसे हम ऑफ फ्रेज नहीं कहेंगे, क्या बोलेंगे, क्लेड। क्यों क्लेड बोलेंगे? जैसे मान लीजिए बेटा हम जो रिलेशनशिप होते हैं इसको समझिए, जैसे आप किसी रिलेशन में जाते हो तो वहाँ अकॉर्डिंग टू यू काम नहीं करते बेटा, यानी कि हम उनके अनुसार काम करते हैं, अपने अनुसार नहीं काम करेंगे। भाई मान लो आपको कोई अरेंजमेंट करना है तो जो मालिक होगा जिसके यहाँ आप गए हो उसके अकॉर्डिंग काम करना होगा। तो सेम कंडीशन यहाँ होती है बेटा, है तो ये ऑफ फ्रेज, लेकिन चूंकि इसमें प्रीपोजिशन लग गया तो ये अपने अकॉर्डिंग नहीं काम करेगा, ये अब क्लेड के अकॉर्डिंग चलेगा। किसके अकॉर्डिंग चलेगा, क्लेड के। जैसे हम किसी ऑफिस में काम करने जाते हैं तो ऑफिस तो हमारी होती है, मान लीजिए हमको कोई ऑफिस मिल गया, लेकिन जो हमारा बॉस होगा हम उसके अकॉर्डिंग काम करेंगे। सिंपली यहाँ है बेटा कि ये है तो ऑफ फ्रेज, लेकिन चूंकि इसमें प्रीपोजिशन यानी कि किसके ऑफिस में बैठा है, प्रीपोजिशन की, तो अकॉर्डिंग टू इसके चलेगा। ऐसे यहाँ पे बेटा गांव के लोग, तो गांव के लोग बेयर हो गया हमारा, कोई दिक्कत? ये मैंने आपको पढ़ाया था ना, समझ में आ रहा हो बेटा तो नीचे जो लिंक दे रखी है इस लिंक पे जाकर के आप जो हमारा लेक्चर नंबर सारे हैं, यानी कि एंड का और ऑफ का जो लेक्चर था उसको आप पढ़ लीजिए, ठीक है। तो यानी कि फाइनली मैंने पहचाना कि जीरन का फ्रेज क्या होता है, बेयर और क्लेड हो गया। अब पहले किसकी इंग्लिश आएगी, अब आपको पता होगा पहले, पहले हमारा बैठ कर इंग्लिश आएगी, तो बैठने का होता है सिट, और क्या लग जाएगा, I N G लग जाएगा, तो सिटिंग हो जाएगा, S I double T I N G हो गया सिटिंग। अब पहले बेयर आएगा, तो बेयर क्या है बेटा, गांव के लोग। अब देखिए बेयर के स्थान पे है तो ऑफ क्लास, लेकिन ये बेयर का काम कर रहा है, उसको बोलेंगे कौन सी बात, ऑफ का फ्रेज बोलेंगे, लेकिन है तो ये बेयर, भाई काम कर रहा है बेयर का, तो हम इसे बेयर बोल करके करेंगे, लेकिन सिद्धांत वही फॉलो होगा। गांव के लोग उल्टा बोला जाएगा, पहले पीपुल, गांव की इंग्लिश नहीं आएगी बेटा, पहले लोग की आएगी, तो the people, फिर के, फिर के की इंग्लिश आएगी ऑफ, फिर गांव का आएगा विलेज। अब बेटा हम बोलेंगे क्लेड। अब क्लेड में पहले प्रीपोजिशन आता है, तो पहले पर की इंग्लिश आएगी बेटा ऑन। अब देखिए ऑन की जैसे आपने इंग्लिश लिखा है बेटा, इसको काट दीजिए। अब हमारा क्या बचा, नदी के रास्ते, तो उल्टा चलेगा बेटा, ये भी ये भी ऑफ प्लेस है, तो यहाँ पे क्या होगा रास्ते, तो रास्ते की इंग्लिश क्या आएगी बेटा, द वे. अब क्या लग रहा है बेटा, एक रास्ते की ज्यादा रास्ते, ज्यादा वेज, फिर के की इंग्लिश आएगी बेटा ओ एफ ऑफ, हो गया, समझ गए। अब आएगा नदी का the river. आप इसमें ध्यान से देखिए बेटा, सब जीरंड फ्रेज भी आ रहा है, बेयर भी आ रहा है, क्लेड भी आ रहा है, और सबका सिद्धांत भी हम फॉलो कर रहे हैं। हमने जीरंड का भी सिद्धांत फॉलो किया, ऑफ के फ्रेज का सिद्धांत फॉलो किया, और साथ में बेयर का भी सिद्धांत फॉलो किया, इसमें क्लेड का सिद्धांत फॉलो किया, पहले प्रीपोजिशन लिखा, फिर ऑफ का प्रीपो सिद्धांत, मतलब कि सात बातों में अगर एक साथ आते हैं ये, तो सारे सिद्धांतों को हमको फॉलो करना है वन बाई वन। अब वैसे सेम सेम यहाँ बनेगा बेटा, पहले अंडरलाइन कर लेते हैं बेटा, तो बैठने के लिए हमारा हो गया इन्फिनेटिव। अब महल के कमरों में ये हो गया हमारा बेटा क्लेड, वास्तव में ये बेटा and phrase, oh sorry of phrase, लेकिन मैं लग जाने से हम क्या बोलेंगे इसको, जैसे मान लीजिए मैं आपका टीचर हूं, लेकिन जिससे मैं पढ़ता हूं हमारा टीचर है, ध्यान रखिए बेटा। तो आप भाई आपके लिए मैं आपका टीचर हूं, लेकिन मैं किसी के लिए उसका भी स्टूडेंट हूं, तो यहां ध्यान रखिए बेटा। तो यहाँ पे ये क्या है, है तो ये ऑफ फ्रेज, लेकिन ये क्या है बेटा, इसका क्या है, इसका टीचर है, मतलब कि ये मैं जो है क्लेड, क्लेड क्या है बेटा, इसका टीचर हो गया। तो यहाँ समझते हैं बेटा ये क्लेड हो गया हमारा, और राजा के सैनिक ये बेयर हो गया। वास्तव में है ये ऑफ फ्रेज, लेकिन काम कर रहा है बेयर का, कोई दिक्कत। अब पहले किसकी इंग्लिश आएगी बेटा, बैठने के लिए, तो बैठने का होता है सिट, और टू लग जाएगा बेटा, to sit, S I T to sit. अब पहले बेयर आएगा, राजा के सैनिक उल्टा आएगा बेटा, सैनिक द सोल्जर्स, सैनिक का क्या होता है बेटा, soldiers, S O L D I E R S, भाई सैनिक ज्यादा होंगे तो द सोल्जर्स, या आपको राजा के सैनिक बैठने के लिए कमरों में तो कई सैनिक होंगे भाई, कमरा ज्यादा होगा, तो यहाँ द सोल्जर्स, फिर का इंग्लिश बेटा ऑफ, फिर राजा का द किंग।
कोई दिक्कत? अब आएगा देखिए बेटा क्लेड। अब क्लेड में पहले प्रीपोजिशन आता है तो पहले मेक इंग्लिश आएगी इन। अब क्या होगा बेटा, फिर अब देखिए बेटा मे को काट दो तो क्या बचा बेटा, महल के कमरों, तो पहले कमरों की इंग्लिश आएगी बेटा द रूम्स। क्या होगा बेटा, क्या लग रहा है, ज्यादा कमरे हैं ना, द रूम्स। फिर के की इंग्लिश आएगी बेटा ओ एफ ऑफ, फिर क्या आएगा महल, द पैलेस। ये बेटा सी है, क्या लिखा हुआ है बेटा, सी। तो सबके सामने आएगा बेटा, कोई दिक्कत? तो इसको नोट कर लीजिए बेटा आप। देखिए पूरा ऑफलाइन क्लास की तरह आपको पढ़ा रहा हूं बेटा, इसमें नो डाउट जो भी दिक्कतें आती हैं आप केवल वीडियो को देखेंगे तो सारी दिक्कतें सॉल्व हो जाएंगी। साथ में जो लोग बच्चे हमारे ग्रुप में नहीं जुड़े हुए हैं, अभी मैं कह रहा हूं बेटा, आप नीचे दिया गया है हमारा व्हाट्सएप का ग्रुप का जो लिंक है, आप लिंक पे जाइए, ग्रुप पे ऐड हो जाइए। और क्योंकि उसमें मैं एक्सरसाइज देता हूँ, जो भी वीडियो हमारी लेक्चर आती है उसकी एक्सरसाइज आपको वहाँ मिलती है। तो फाइनली मैंने आपको सिखाया कि कैसे एक ऑफ फ्रेज जीरंड का फ्रेज हो सकता है और इन्फिनेटिव का फ्रेज हो सकता है। ऐसे बेटा हमारा एंड फ्रेज भी है, उसको भी आपको लेक्चर में नहीं सेंटेंस के थ्रू उसको समझा देते हैं। तो आइए बेटा सीखते हैं कि कैसे एंड फ्रेज और ऑफ फ्रेज एक जीरंड का और इन्फिनेटिव का फ्रेज होते हुए सेंटेंस में कैसे उसे हम बोलेंगे। एक बहुत बड़ा सेंटेंस मैं आपको दिखाने जा रहा हूं बेटा, ध्यान दें, बहुत बड़ा सेंटेंस, उसका एग्जांपल मैं आपको दूंगा, तो वेट करिए और वीडियो को वॉच करते रहिए बेटा। नाउ तो आइए प्यारे बच्चों, फाइनली मैं आपको सिखाता हूं कि कैसे एक बड़े सेंटेंस को, यानी कि एक हिंदी के बड़े वाक्य को इंग्लिश में हम ट्रांसलेट करते हैं। नाउ स्टार्ट करते हैं बेटा, इसको ध्यान से देखिए, एक भी टॉपिक छूटना नहीं चाहिए। आइए बेटा सिखाते हैं हम आपको। यहाँ देखिए इतना बड़ा सेंटेंस है, कुछ बच्चे बहुत ही डर जाएंगे कि सर कैसे बनाएंगे। बहुत ही आसान है, एक ही सिद्धांत, एक ही रामबाण आपके लिए पर्याप्त। नाउ तो आइए बेटा मैं यहाँ आपको सिखाने वाला हूं कि कैसे इस वाक्य को हम बनाते हैं। तोड़ दो, जो बड़ा है उसे तोड़ दो बेटा, जो बड़ा है उसे तोड़ दो, छोटा हो जाएगा, और जब छोटा हो जाएगा तो हम बना ले जाएंगे। ठीक है, तो बड़े वाक्य को हम तोड़ना शुरू करते हैं बेटा। तो पहला काम हमने क्या कहा था बेटा, वर्ब को छांट लीजिए। अब यहाँ देखते हैं बेटा ये बड़ा वाक्य हो कैसे गया, इतना बड़ा सेंटेंस कैसे हो गया। तो ध्यान नहीं बेटा, ये कई छोटे छोटे सेंटेंस मिल करके एक बड़े सेंटेंस को बना रहे हैं। कितने बना रहे हैं बेटा, जैसे ध्यान रखिए बेटा, ध्यान सुनिए, छोटे छोटे सेंटेंस मिल करके बड़े सेंटेंस को बना रहे हैं। हम क्या करेंगे, उन्हीं छोटे छोटे सेंटेंस को तोड़ करके हम भी बना लेंगे अंग्रेजी में। आइए अब हम कैसे पहचानेंगे कि अगर इतना बड़ा सेंटेंस हो तो उसको हम पहचानेंगे कैसे बेटा, तो बहुत ही आसान है। हमने क्या कहा था बेटा, फाइनली आपको बताया था focus on verb, focus on verb, सब हो जाएगा आसान। तो यहाँ हम वर्ब को ढूंढते हैं। पहला काम बेटा, बड़ा सेंटेंस मिल गया, घबराना बिल्कुल नहीं है, कोई दिक्कत नहीं बेटा, इतना बड़ा सेंटेंस दे करके आपको तड़ाक से उसको इंग्लिश में कन्वर्ट कर देना है। आइए बेटा यहाँ सिखाते हैं आपको। तो देखिए ध्यान से, हम पहले इसमें वर्ब को ढूंढते हैं। किसको ढूंढते हैं बेटा? वर्ब को। ध्यान रहे, अगर वर्ब का हमने ढूंढ लिया तो हमारे लिए सेंटेंस आसान हो जाएगा ना। फाइनली स्टार्ट करते हैं बेटा। तो देश में और समाज में ये तो वर्ब है नहीं, आजकल ये भी वर्ब नहीं है, जब ये भी नहीं है, हम विद्यालय में खड़े होकर ये भी वर्ब नहीं है बेटा। देखिए खड़े होकर कुछ बच्चे कहेंगे सर जी ये तो वर्ब है, लेकिन ध्यान नहीं बेटा, ये जीरंड क्लास, जीरंड फ्रेज है। क्या है ये? ये जीरंड फ्रेज है, क्योंकि इसमें कर या करके लगा हुआ है, तो वो वर्ब नहीं है। समस्याओं के बारे में ये भी वर्ब नहीं है। सोचते ये वर्ब है बेटा, कुछ लग रहा है ना, तो इसको अंडरलाइन करके लिख दीजिए वी। क्या लिख दीजिए बेटा? वी। आइए बेटा, तब इस दुनिया में बहुत से, दुनिया में और बहुत से समाजों में समस्याओं को हल करने के लिए, देखिए बेटा ये हल करने के लिए ये वर्ब नहीं है। क्यों नहीं है बेटा? इसमें के लिए लगा हुआ है। और आपको मैंने बताया था कि किसी क्रिया में अगर के लिए लग गया तो क्रिया नहीं, इन्फिनेटिव बन जाएगा। तो यहाँ पे ये इन्फिनेटिव है ना कि क्रिया। ध्यान रहे बेटा, एक योजना बनाते, हाँ बेटा बनाते वर्ब हो सकता है बेटा, बनाते ये भी वर्ब है बी। तो आगे आइए बेटा फिर, लेकिन इस यह योजना प्रायः गलत तथ्यों की ओर जाती है, एक वर्ब ये मिल गया बेटा, यानी कि ध्यान रहे बेटा तीन वर्ब मिल गया। तीन वर्ब का मतलब क्या बेटा कि ये बहुत बड़ा जो सेंटेंस था, ये सेंटेंस तीन सेंटेंस से मिलकर के एक बना हुआ था, ठीक है। यानी कि पहला देश में से लेकर के सोचते हैं, ये पहला सेंटेंस था। दूसरा क्या था, तब से लेकर के बनाते हैं। तीसरा लेकिन से लेकर के और जाति, यानी कि पहला सेंटेंस यहां से लेकर के यहां तक था, ये नंबर एक बी वन हो गया, और यहां से लेकर के यहां तक की बी टू हो गया दूसरा सेंटेंस, और लेकिन से लेकर के है तक ये बी थ्री हो गया, यानी कि तीन सेंटेंस। यानी कि अगर तीन वर्ब मिल रहे हैं मतलब कि तीन सेंटेंस है। ये हमने फाइनल कर लिया बेटा। अब वर्ब के पहले वाली बात, तो देखिए बेटा ये वर्ब हो गया। अब वर्ब के पहले क्या बेटा, देखिए समस्याओं के बारे में क्लेड, ठीक है। अब इसको कौन कर रहा है बेटा, सोचने का काम कौन कर रहा है, तो इस वाले वाक्य में देखिए बेटा, तो हम सोचने का काम कौन कर रहे हैं बेटा, हम, ये सब्जेक्ट हो गया। अब आइए इसमें क्या बेटा, बनाते, बनाते के ठीक पहले क्या है बेटा, देखिए एक योजना, ये हमारा क्या बेटा, बेयर, क्या है बेयर, क्या है हमारा बेयर है, पहचान गए ना। अब बनाने का काम कौन कर रहा है बेटा, तो ध्यान दें बेटा इसमें सब्जेक्ट नहीं है, इस वाले वाक्य में सब्जेक्ट ही नहीं है। बनाने का काम कौन कर रहा है, तो यहां से यहां देखो कोई नहीं है बेटा, कोई दिक्कत। अब आइए दूसरे वाले में जाति, अब जाति के ठीक पहले क्या बेटा, गलत तथ्यों की ओर, ये हमारा क्या हो गया बेटा, क्लेड, क्या है क्लेड। अब जाने का काम कौन कर रहा है बेटा, यह योजना, क्या कर रहा है बेटा, यह योजना सब्जेक्ट हो गया। अगर हम भी जा सकते हैं तो योजना भी जा सकती है, ठीक है, तो ध्यान रहे बेटा, कोई दिक्कत। हमने फाइनली क्या किया, तीनों काम कर लिए। अब देखिए हमारे लिए बनाना आसान हो जाएगा, जो बात जहां सोचो बोलते जाओ, कोई दिक्कत? पहले हमने सोचा देश में, तो इंग्लिश क्या बनेगी बेटा? अब यहाँ फाइनली देखिए बेटा, देश में तो इंग्लिश होगी बेटा, पहले make English in the country, फिर और अंग्रेजी होगी एंड, समाज में इन द सोसाइटी, जो देखते जाओ बनाते जाओ बेटा, इन द सोसाइटी। आजकल, तो आजकल की इंग्लिश होगी बेटा नाउ आ डेज, जब, जब की इंग्लिश होगी व्हेन, हम, हम की अंग्रेजी होगी बेटा वी, क्या होगी? वी। अब ध्यान है बेटा, विद्यालय में खड़े होकर gerund class, ए सॉरी जीरंड फ्रेज, क्या आ रहा है बेटा? जीरंड फ्रेज सेंटेंस के बीच में आ रहा है। हमने बताया था ना, अगर बीच में आएगा तो पहले कामा बाद में कामा, तो यहां हम पहले कामा लगा दिए। अब विद्यालय में खड़े होकर, ध्यान है बेटा, विद्यालय में खड़े होकर, तो पहले खड़े होकर की इंग्लिश आएगी, तो खड़ा होने का स्टैंड अप होता है, तो हो जाएगा स्टैंडिंग अप, स्टैंडिंग और अप, ये हो गया खड़े होकर की इंग्लिश। अब विद्यालय में क्लेड है बेटा, तो पहले make English in the school. अब यहां भी कामा बेटा खत्म हो गया ना, कामा लगा दो। अब समस्याओं के बारे में, तो भैया ये तो वर्ब के बाद जाएंगे, तो यहाँ पे वर्ब आ जाएगा, वर्ब को हिंदी में लिख दो सोचते, कोई दिक्कत सबके समझ में आ रहा बेटा। अब आएगा क्या छूट गया, क्लेड, तो क्लेड में पहले प्रीपोजिशन, तो पहले के बारे में इंग्लिश अबाउट, ठीक है, फिर समस्याओं द प्रॉब्लम्स, कोई दिक्कत। अब आइए अगला बेटा, यानी कि पहला सेंटेंस हमने तोड़ के कर लिया, पहले वाले को कर लिया ना, दूसरे वाले को तब, तो तब की इंग्लिश होगी then, T H E N. फिर अगला क्या है बेटा, इस दुनिया में और बहुत से समाजों में, तो इस दुनिया में हो जाएगा इन दिस वर्ल्ड, जो जहां सोचो उसको वहीं बना दो बेटा, इन दिस वर्ल्ड, ठीक है। फिर किसकी इंग्लिश आ रही है बेटा, और अंग्रेजी होगी एंड। अगला क्या है बेटा, बहुत से समाजों में, तो पहले मेक इंग्लिश बेटा, तो इन, फिर आएगा बहुत से का मेनी, फिर समाजों, तो देखो बेटा मेनी के बाद societies, S O C I T I E S societies, समस्याओं को हल करने के लिए। अब यहां देखिए बेटा, वास्तव में क्या था, अब यहां गड़बड़ हो गया एक चीज, क्या गड़बड़ हो गया मैं आपको बताऊंगा बेटा। अब ये वास्तव में था बेटा हमारा इन्फिनिटिव, क्या था इन्फिनिटिव, ये था बेयर, और ये भैया देखिए ये हमारा जो एंड फ्रेज है ना, ये क्लेड का काम कर रहा था, ध्यान दो, दो क्लेड को जोड़ रहा है ना, तो यहाँ पे क्या आएगा, यहाँ ये गड़बड़ हो गया कि यहाँ पे जो था, ध्यान नहीं बेटा, यहाँ पे हम जो देन लगाए हैं ना, अब देन के बाद गड़बड़ जो हुआ है इसको हम सही करते हैं। अब देखिए गड़बड़ ही ऐसे सबसे हो जाएगी अगर ध्यान नहीं रहेगा बेटा। तो पहले हल करने की इंग्लिश आएगी बेटा, तो हल करने का होता है टू सॉल्व। क्या होगा? टू सॉल्व। अब पहले बेयर आएगा, तो बेयर क्या है? समस्याओं को, टू सॉल्व द प्रॉब्लम्स। अब आएगा बेटा इस दुनिया में, इन दिस वर्ल्ड, ठीक है, सबके समझ में आ रहा है बेटा, इन दिस वर्ल्ड। और फिर और की अंग्रेजी एंड, फिर बहुत से समाजों में, in the in many M A many, और समाज की इंग्लिश क्या यानी कि ज्यादा समाज है, सोसाइटीज, सोसाइटीज। अब बन गया ना पहला सेंटेंस। अभी आइए बेटा, एक योजना, अभी तो वर्ब के पहले वाली बात है, वर्ब के बाद जाएंगे, वर्ब यहाँ आएगा, वर्ब हिंदी में लिख दो, बनाते, तो इंग्लिश हमारा हो गया बनाते, कोई दिक्कत? अब एक वर्ब के पहले क्या छूट गया बेटा, एक योजना बियर, तो यहां जाएगा बेटा ए प्लान। हमने दो सेंटेंस को बना लिया, यहां से लेकर के इसको बनाया यहां तक, और फिर यहां से लेकर के मैंने इसको बनाया, पूरा मैंने दो सेंटेंस को बना दिया। तीसरा ये बेटा, लेकिन अंग्रेजी क्या होगी बेटा, बट। जो बात जहां सोचो लिखते जाओ। यह योजना सब्जेक्ट है, दिस प्लान, यह का हो जाएगा दिस, योजना का हो जाएगा प्लान। प्रायः, प्रायः की अंग्रेजी हो जाएगी often, O F T E N, ठीक है। गलत तथ्यों की ओर, भैया ये तो वर्ब के बाद जाएंगे, तो वर्ब यहां जाएगा, तो पहले वर्ब हिंदी में लिख दो बेटा, जाति, ठीक है, क्या हो जाएगा जाति। अब ये क्लेड है तो क्लेड में पहले प्रीपोजिशन, तो पहले की और इंग्लिश बेटा टूवर्ड्स, ठीक है। अब गलत तथ्यों की ओर टूवर्ड्स, अब यहां दा लगाइए बेटा, दा, गलत का हो जाएगा रॉन्ग, और तथ्य का फैक्ट्स, क्या हो जाएगा फैक्ट्स, और पूर्ण विराम। देखिए इतने बड़े वाक्य को हमने फाइनली आपको बताया बेटा कि कैसे इसको कन्वर्ट करते हैं। ध्यान दें बेटा, इतने बड़े वाक्य को हम कैसे इंग्लिश में कन्वर्ट करते हैं, एक ही रामबाण है बेटा, जो बात जहां सोचते जाओ बोलते जाओ। वर्ब के पहले वाली बात वर्ब के बाद बोलेंगे, अगर वर्ब के पहले वाली बात सब्जेक्ट है तो वर्ब के बाद नहीं जाएगी। यही बेटा एक रामबाण है जो नारायण का रामबाण है, और इसको आप अगर सीख लेते हैं तो आसानी से आप बनाना सीख जाएंगे। हिंदी का प्रत्येक वाक्य आपके हाथों में होगा और आप इंग्लिश के बेटा ज्ञाता बन जाएंगे। नाउ तो मिलते हैं बेटा आपको एक नई क्लास में, वहां मैं आपको सिखाऊंगा और नए नए सेंटेंस। तो वीडियो को लाइक करते रहें, सब्सक्राइब करते रहें और चैनल को आगे बढ़ाते रहें।